हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा super tasty healthy breakfast. Oats और चुकंदर के कॉम्बिनेशन से हम बनाएँगे डोसा। इसमें हम मसाले बहुत ही कम डालेंगे। तो चलिए आज की healthy recipe हम शुरू करते हैं। मैंने ओट्स ले लिया है एक कप। ओट्स आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर आराम से मिल जाएगा। मिक्सर जार लेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे ओट्स को और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे हम। और ये देखिए हमारा फाइन पाउडर बनके तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे बीट रूट। चुकंदर को मैंने धो के छील लिया है और इसे छोटे छोटे पीस में काट लिया है। अब हम क्या करेंगे, चुकंदर को डाल देंगे जार के अंदर। दोस्तों ये डोसा काफ़ी ज़्यादा हेल्थी है और वेट लॉस के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। इसमें हम डाल देंगे जीरा एक चम्मच, कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अगर आप तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो मिर्च और ज़्यादा डाल सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे पानी। पानी मैंने एक कप लिया है। एक कप ओट्स के लिए मैंने एक कप पानी डाला है। और अब हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। देखिए इस तरह से होना चाहिए हमारा पेस्ट, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा। दोस्तों इसकी थिकनेस बस इतनी ही रहनी चाहिए। इसमें मैं पानी नहीं डालूँगी। अब हम क्या करेंगे, पेस्ट को हम डाल देंगे बाउल के अंदर। दोस्तों जिसको वेट लॉस करना है उनके लिए रेसिपी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे आटा। मैंने गेहूं का आटा लिया है आधा कप। चाहे तो आप गेहूं के आटे की जगह बेसन भी डाल सकते हैं। आटा क्या है, हमारे डोसे को बाइंडिंग देगा। इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल दें। और इसके बाद मैं डालूंगी सूजी एक बड़ा चम्मच। सूजी से क्या होगा ना, हमारा डोसा कुरकुरा बनेगा। अब हम इसमें डाल देंगे दही। चटपटा बनाने के लिए मैंने दही डाल दी है तीन बड़ा चम्मच। आप चाहे तो नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं। अब हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। जार के अंदर थोड़ा सा पेस्ट बच गया था तो मैंने क्या किया, इसके अंदर डाल दिया आधा कप पानी और इसे मिलाकर मैं डाल दूंगी बाउल के अंदर। और अब हम इसे अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिला लेंगे। इसका गाढ़ा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। देखिए इसकी थिकनेस बस इतनी ही रहनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, इसे रख देंगे हम एक तरफ, जिससे हमारी जो सूजी डाली है ना हमने, वो अच्छी तरह से फूल जाएगी। और इसे मैं रख देती हूँ रेस्ट के लिए ढककर 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। अब हम डोसे के लिए बनाएंगे स्टफिंग। मैंने पनीर को ग्रेट कर लिया है और पनीर मैंने लिया है लगभग एक कप के करीब। और इसमें हम डाल देंगे कुछ सब्जियां। मैंने शिमला मिर्च को छोटे-छोटे पीस में काट लिया है। करीब दो बड़े चम्मच लिए हैं मैंने शिमला मिर्च। और इसके अंदर हम डाल देंगे हरा धनिया।
आप इसमें डाल सकते हैं गाजर ग्रेट किया हुआ। चटपटा बनाने के लिए चाट मसाला डाल देंगे आधा चम्मच और नमक डाल देंगे हम वन फोर्थ चम्मच और सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अगर आप स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो इसमें आप हरी मिर्च डाल सकते हैं कटी हुई या तो फिर लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है, इसे हम रख देते हैं एक तरफ़। डोसे के बैटर को भी पंद्रह मिनट हो चुका है। देखिए सूजी भी अच्छी तरह से फूल चुकी है। एक बार हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बस इसकी थिकनेस हमें इतनी ही चाहिए डोसे के लिए। इसमें हम ना तो बेकिंग पाउडर डालेंगे और ना ही इनो डालेंगे, हम इसे बनाएँगे बिना इनो के। पैन मैंने गर्म होने रख दिया था और तेल लगा दिया है और इसके अंदर हम इस तरह से बैटर डाल देंगे और गोल गोल इसका शेप दे देंगे डोसे का। और इसे हम ढककर दो मिनट तक हम इसे डोसे को पकाएँगे। दो मिनट हो चुके हैं। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, डोसा हमारा नीचे से अच्छे तरह से कुक हो चुका है। हमने जो पनीर की स्टफिंग बनाई थी ना, इसे हम रख देंगे डोसे के ऊपर और इस तरह से हम इसे डोसे को पलट देंगे। और ये देखिए हमारा super tasty healthy oats dosa बनके तैयार हो चुका है। देखा ना दोस्तों, डोसा बनाना कितना आसान है। और इसे हम अब सर्व करेंगे। आप चाहे तो इसे दही के साथ में या तो सांभर के साथ में, चटनी के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों, मेरी ये रेसिपी आप घर में ज़रूर ट्राई करें और आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें।